परचेज करेंगे तो प्राइस एक बार फिर से हाई पीक पे जाएगा और वो हमें पॉइंट फिफ्टी डॉलर का मात्र, जो मैंने अपना मार्जिन मोड सेट करके अब सिर्फ पॉइंट फिफ्टी डॉलर का आपको प्रॉफिट बुक करना, ज़्यादा प्रॉफिट बुक नहीं करना, मतलब ज़्यादा लालच में नहीं पड़ना है। Point forty six, point eighty. तो भाई यार आप में से बहुत ज़्यादा लोगों के कमेंट आए थे कि भैया एक और वीडियो लेकर आइए फ्यूचर ट्रेडिंग के ऊपर binance एप्लीकेशन के बीच में। तो हमने यहाँ पर binance एप्लीकेशन ओपन कर लिया है। अब हमें सबसे पहले हमें टोकन की सिलेक्शन करनी होती है या क्रिप्टो करेंसी की सिलेक्शन करनी होती है, भाई किस टोकन के ऊपर या फिर किस क्रिप्टो के ऊपर आज हम ट्रेडिंग करने वाले हैं, वो भी फ्यूचर ट्रेडिंग। तो उसके लिए कैसे करने हैं, किस तरह से डाटा आपको प्रोवाइड हो गया, उसके लिए इस वीडियो को पूरा देखना। देखो आपको नीचे ऑप्शन दिख रहे होंगे होम पेज का, फिर मार्केट का, फिर ट्रेड का, उसके बाद फ्यूचर का, फिर वॉलेट का। आपको यहाँ पर मार्केट के ऑप्शन पे चले जाना है। मार्केट के ऑप्शन पे जाने के बाद आपको यहाँ पर पांच ऑप्शन दिखाई देंगे, फेवरेट का, मार्केट का, डिस्कवर का, स्क्वायर का, साथ में डाटा का। आपको यहाँ पर डाटा के ऑप्शन पे चले जाना है। अब डाटा के ऑप्शन पे सबसे पहला ऑप्शन दिख रहा है प्राइस चेन डिस्ट्रीब्यूशन। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एक तो ग्रीन कैंडल की यहाँ पर लाइन बन रही है, एक रेड कैंडल की, यानी ग्रीन कैंडल की लाइन लगभग बहुत ही ज़्यादा लंबी बन रही है। इसका मतलब यह है जो मार्केट आज ओवरऑल अप रही है, डाउन पोजीशन में नहीं रही है, क्योंकि अगर आप डाउन की तरफ देखेंगे तो लगभग ग्यारह परसेंट डाउन है, बाकी जो नब्बे परसेंट है, अस्सी पचासी परसेंट से अबव जो मार्केट है वो आज प्लस में रही है। ये यहाँ पर लाइन इंडिकेट करती है, ठीक है। उसके बाद हम नीचे की तरफ स्क्रॉल करना, हमें आना है हीट मैप के ऊपर। हीट मैप पे आपको यहाँ पर सात टोकन दिखाई देंगे अभी जो प्लस में चल रहे हैं यहाँ पर सभी सातों के सात टोकन, क्योंकि ओवरऑल मार्केट अभी आपको पता लग गया यहाँ से भाई जो मार्केट आज प्लस में गई हुई है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, टोकन की सिलेक्शन करेंगे, किस टोकन पर हमें परचेज करना है, वो टोकन है जो सबसे ज़्यादा प्लस में चल रहा है। जैसे बीटीसी देखेंगे तो लगभग एक पॉइंट थर्टी नाइन परसेंट है, इथेरियम लगभग तीन परसेंट है, सोलाना यूएसडी लगभग ग्यारह परसेंट है, बीटीसी यूएसडीसी लगभग एक परसेंट है, वन थाउजेंड पेपे यूएसडीटी लगभग ट्वेंटी परसेंट है, डोज यूएसडीटी लगभग पाँच परसेंट है और डब्ल्यू एफ यूएसडीटी लगभग चौदह परसेंट है। तो हमें यहाँ पर वन थाउजेंड पेपे यूएसडीटी पे क्लिक करेंगे क्योंकि लगभग बीस परसेंट प्लस में चलता हुआ नजर आ रहा है। इस पर हम ट्रेड नाउ पे क्लिक करेंगे। जैसे आप ट्रेड नाउ पे क्लिक करेंगे तो आप तुरंत ही यहाँ पर फ्यूचर ट्रेड में पहुंच जाओगे। अब फ्यूचर ट्रेड में आने के बाद आपको यहाँ से जो मार्जिन मोड सेलेक्ट करना है वो आइसोलेटेड सेलेक्ट करना है, इसको हम कंफर्म कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, लीवरेज। तो लीवरेज आपको जो रखनी है वो लगभग दस परसेंट से, मतलब दस गुना से कम ही रखनी है या फिर दस गुना मैक्सिमम रखनी है। चाहो तो आप देखो लीवरेज यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा ले सकते हो, लेकिन उतना ज़्यादा आपका लॉस होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हो जाएंगे। तो यहाँ पर मैं दस गुना ही लीवरेज रखता हूँ, इसको मैं कंफर्म कर लेता हूँ। और यहाँ पर आइसोलेटेड मोड, क्रॉस मोड नहीं, ये आइसोलेटेड मोड आपको रखना है। अब देखो मैंने आइसोलेटेड किया, लेकिन ऊपर यहाँ पर क्रॉस आ रहा भी, फिर से मैं एक बार क्या करूँगा, क्रॉस को कन्फर्म कर दूंगा। उसके बाद दोबारा जाऊंगा, आइसोलेटेड को कंफर्म कर दूंगा, अब आइसोलेटेड आ जाएगा। कई बार ये प्रॉब्लम हो जाती है एप्लीकेशन के बीच में।
तो लेकिन ये ध्यान देना आपको भाई क्रॉस मोड है या फिर आइसोलेटेड मोड है, ये आपको ध्यान देना है इस वीडियो के बीच में। और साथ के साथ जब भी आप ट्रेड करने जाओ तो ये कंफर्म जरूर कर लेना, क्योंकि हो अगर मान लो ऐप का ग्लिच है तो आपके सभी के सभी पैसे ये उड़ा देगा। तो चलिए अब मैंने क्या किया, यहाँ पर 10 गुना लीवरेज ले लिया। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, लिमिट में जाता हूँ, मार्केट पे सेट कर लेता हूँ। मार्केट मतलब जो करंट प्राइस चल रहा है उसी पे मैं इसको परचेज करूँगा और ओवरऑल यहाँ से हाई कर दे, मतलब ओवरऑल प्राइस में इस पर लगा दूंगा। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे सिर्फ या तो ग्राफ के माध्यम से आप चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पर आप ग्राफ के माध्यम से आपको ये पता है भाई जो मार्केट है वो अप ट्रेंड में गई हुई है। अब यहाँ पर जैसे ही ग्राफ रेड कैंडल जनरेट करना स्टार्ट करे, जैसे आप कर रहे हैं यहाँ पर, आप तुरंत बाय कर लो इसको और तुरंत यहाँ पर बाय लॉन्ग की ट्रेड ले लो। अब यहाँ पर फिर से बाय लॉन्ग की ट्रेड मैंने ले लिया, देखो पोजीशन यहाँ पर। अब तुरंत ही बाय लॉन्ग की ट्रेड लिया, प्रॉफिट मेरा बनना स्टार्ट हो चुका है point twenty five dollar, point fourteen dollar. मैं यहाँ पर ग्राफ में निकाल लेता हूँ अपना। अभी यहाँ पर प्लस की ट्रेड क्यों लिया, क्योंकि जो मेरी ओवरऑल मार्केट थी वो प्लस में जा रही थी। दूसरी चीज मैंने क्या देखी भाई, यहाँ पर रेड कैंडल बन रही है, यानी यहाँ पर मैक्सिमम से मैक्सिमम पीपल उसको परचेज आउट करने के बजाय उसको सेल कर रहा है, जिनका हाई पीक पे हो गया। लेकिन अब क्या करेंगे, एक बार प्राइस डाउनवर्ड कंडीशन में गया तो ज़्यादा से ज़्यादा पीपल अब इसको इस टाइम पे परचेज करेंगे। जैसे जैसे पीपल परचेज करेंगे तो प्राइस एक बार फिर से हाई पीक पे जाएगा और वो हमें पॉइंट फिफ्टी डॉलर का मात्र जो मैंने अपना मार्जिन मोड सेट करके अब सिर्फ पॉइंट फिफ्टी डॉलर का आपको प्रॉफिट बुक करना, ज़्यादा प्रॉफिट बुक नहीं करना, मतलब ज़्यादा लालच में नहीं पड़ना है। Point forty six, point eighty six हो गया, क्लोज पोजीशन करेंगे और यहाँ पर कंफर्म करेंगे, कंफर्म ऑल, हमारा यहाँ पर प्रॉफिट बुक हो चुका है। तो देखो कितने आसानी से यहाँ पर सेकंडों के बीच में हमने प्रॉफिट को बुक कर लिया। अब हमें दोबारा इसी टोकन के ऊपर प्रॉफिट कमाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। इस टोकन पर प्रॉफिट कैसे कमाएंगे, अब हमें वेट करना है। वेट कब तक करना है, अभी मैं आपको यहाँ पर बड़ी स्क्रीन करके ग्राफ दिखा देता हूँ। देखो ये ग्राफ है यहाँ पर। अब आपको वेट क्या करना है, जब ये प्राइस मैक्सिमम, यहाँ पर ये जो प्राइस था ये मैक्सिमम लास्ट प्राइस था जो हाई पीक पे गया था, उसके बाद डाउनवर्ड पोजीशन पे आया था। अब हमें वेट ये करना है भाई, या तो ये जो लास्ट प्राइस यहाँ का, अगर या तो इस लाइन को क्रॉस करके नीचे की तरफ मार्केट आ जाए तब हमें यहाँ पर परचेजिंग की वैल्यू, मतलब फिर से हमें परचेज करना होगा, या फिर इस लाइन को क्रॉस करके अप की तरफ चल जाए तो हमें सेल शॉर्ट के ट्रेड लेनी है, फिर हमें लॉन्ग ट्रेड नहीं लेनी है। और लॉन्ग ट्रेड कब लेनी है, अगर हम यहाँ पर ये जो लाइन बनी है मेरी, इस लाइन को ये जो मेरा कैंडल बन रही है ये क्रॉस कर जाए तो क्रॉस करने के बाद मैं क्या करूंगा, फिर बाय लॉन्ग की ट्रेड लूंगा यहाँ पर। और बाय सेल की ट्रेड कब लूंगा, जब यहाँ पर ये जो लास्ट पीक पे मेरी वैल्यू बनी थी, यहाँ पर जब मेरी ग्रीन कैंडल बनी थी यानी प्राइस हाई गया था, तो इस लाइन को अगर मेरे यहाँ पर क्रॉस कर जाती है ग्रीन कैंडल, तब मैं सेल शॉर्ट की ट्रेड लूंगा यहाँ पर। तो होप समझ चुके होंगे। अब हमें वेट सिर्फ यही करना है भाई, या तो ये जो कैंडल बन रही है इस लाइन को क्रॉस कर जाए, या फिर दूसरी चीज एक ग्रीन कैंडल बन के इस लाइन को क्रॉस करती हुई ऊपर की तरफ निकल जाए, ठीक है। तो इन दोनों के ऊपर हम काम करेंगे यहाँ पर, फिर हम दोबारा से इसी टोकन के बीच में सेम ट्रेड ले सकते हैं। यहाँ पर चाहो तो आप इस कैंडल का भी यूज कर सकते हो। देखो इस कैंडल को अब ये दोबारा से क्रॉस कर चुका है यहाँ पर, तो मैं बाय लॉन्ग के ट्रेड लेके फिर से मैं इस पर बाय लॉन्ग के ट्रेड ले सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर ये देखिए बाय लॉन्ग के मैंने ट्रेड फिर से ले लिया, क्योंकि जो लास्ट मेरी कैंडल जनरेट हुई थी, लॉन्ग कैंडल जो बनी थी हाई, वो फिर मेरी क्रॉस कर चुका है। और यहाँ पर भी देख सकते हैं फिर से प्रॉफिट बनना स्टार्ट हो चुका है सेम टोकन के ऊपर। मेरा पॉइंट फोर्टी टू डॉलर का प्रॉफिट हो चुका है यहाँ पर, पॉइंट ट्वेंटी एट डॉलर का प्रॉफिट हो चुका है। अब हमें वेट वॉच करना है। देखो पॉइंट फिफ्टी से अबव निकल गया, फिर से मैं क्या करूंगा, क्लोज पोजीशन करूंगा, कंफर्म करूंगा और फिर से मैंने पॉइंट सत्तर और उसमें भी लगभग पॉइंट एट्टी यानी लगभग डेढ़ डॉलर अभी यहाँ पर लाइव ट्रेड में कमा चुका हूँ, सिर्फ थोड़े से पैसों के साथ। अब यहाँ पर कमेंट आप में से काफ़ी ज़्यादा ये करते हैं, देखो मैं अगर ना सेल करता, देखो ग्राफ किस तरह से बढ़ता चला जा रहा है, यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा, और ये हाई चला जाएगा कोई, क्योंकि प्राइस क्या चीज़ है, मार्केट फ्लक्चुएट कर रही है ना, तो मार्केट फ्लक्चुएट करने के कारण क्या हमें यहाँ पर दो रेजिस्टेंस की वैल्यू के ऊपर भी डिपेंड करता है और दूस-, दूसरा क्या कैंडल्स के ऊपर डिपेंड करता है, भाई किस तरह से वर्क कर रहे हैं किस तरह से नहीं कर रहे हैं। तो यही यहाँ पर इस तरह से अगर आप काम करोगे तो बहुत आसानी से बहुत ज़्यादा पैसा अर्न कर लोगे। अब यहाँ पर देखो मैंने थोड़ी सी ही वीडियो में आपको लगातार एक ही टोकन के ऊपर दो बार प्रॉफिट गेन करके दिखा दिया। अब मैं थर्ड बार कैसे लगाऊंगा इसके ऊपर, अब जो थर्ड चांस लूंगा वो मेरा क्या रहेगा, जो हाई पीक लास्ट बनी थी मेरी, अगर मेरी ग्रीन कैंडल इसको क्रॉस कर जाती है, क्रॉस करने के बाद मैं सेल शॉर्ट की ट्रेड लूंगा वहां पर, क्योंकि कंफर्मली जो मेरा प्राइस है वो ड्रिप डाउन करेगा यहां से। दूसरी कंडीशन क्या रहेगी, जो मेरी लास्ट कैंडल यहां पर जनरेट हुई थी, इस कैंडल के ऊपर मैं प्रॉफिट ले चुका हूं, इस कैंडल को ऑलरेडी ये क्रॉस कर चुका है मार्जिन को, तो अगर मेरी ये जो लास्ट जनरेटेड हुई थी इसको भी यहां पर क्रॉस कर जाता है, रेड कैंडल अगर इस लाइन को क्रॉस कर देती है, तब मैं लॉन्ग की ट्रेड लूंगा वहां पर, ठीक है। लेकिन अभी इसमें टाइम लगेगा क्योंकि बीच में मतलब जो न्यूट्रल लाइन है, अगर बीच में एक लाइन लेके चले तो अभी एवरेजली बीच में चलते हुए नजर आ रहा है और वहां पर हमने प्रॉफिट ले चुके हैं, तो अब हम यहाँ पर रिस्क नहीं उठाएंगे क्योंकि हो सकता है यहाँ से अप जाए, हो सकता है यहाँ से डाउन जाए, तो अभी रिस्क नहीं उठाएंगे। अब हमें अगली ट्रेड कब लेनी होगी, या तो इस लाइन को क्रॉस करके ग्रीन कैंडल इस लाइन को क्रॉस कर दे तब हमें सेल शॉर्ट की ट्रेड लेनी है, या फिर ये जो हमारी मार्जिन मोड की ये जो लाइन है इसको रेड कैंडल क्रॉस कर दे तब हमें लॉन्ग की ट्रेड लेनी है यहाँ पर। होप सो समझ चुके होंगे आप। तो ये गाइस पूरा प्रोसेस था और ये मैंने यहाँ पर आपको पूरा लाइव दिखा दिया है अर्निंग के साथ किस तरह से मैंने बहुत ही आसानी में सेकंडों के बीच में अर्न कर दिया। अगर मैं ना सेल आउट करता और ज़्यादा प्रॉफिट होता, वो मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूँ यहाँ पर। तो होप सो वीडियो आपको अच्छा लगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मुझे कमेंट कर देना यार। कई ज़्यादा, कई लोग आप में से बोल रहे थे भैया एक बार ना फिर से हमें ब्रीफ में समझा दो, ब्रीफ में समझा दो। देखो जो सारा खेल है ना वो यहाँ पर मार्केट का है। जब आप मार्केट पे आओगे ना, मार्केट पे आने के बाद ये डाटा पे आओगे तो सारा खेल यहीं पर खत्म हो जाएगा। डाटा आपको ये बता देगा भाई आज प्राइस कैसा चल रहा है ओवरऑल मार्केट का। दूसरी चीज़, हमें यहाँ से जो हीट मैप से टोकन सेलेक्ट करना है वो हाई रेंज का टोकन सेलेक्ट करना है। हाई रेंज से मेरा मतलब है जो सबसे ज़्यादा प्लस में गया हुआ टोकन हो, तो उसके ऊपर अगर आप ट्रेड करोगे तो वहां पर बहुत ज़्यादा चांसेस है बहुत अच्छा प्रॉफिट अर्न कर पाओगे आप लोग। तो होप सो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, अच्छा लगे तो लाइक करते, चैनल को सब्सक्राइब करते। मिलते हैं कुछ नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइस।